नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झामुमो और कांग्रेस के बीच बढ़ी तानातनी। झारखंड मुक्ति मोर्चा और कांग्रेस के बीच एक निश्चित फार्मूला तय नहीं होने के कारण बीस सूत्री कमेटियों का गठन एक बार फिर टल गया है। झामुमो जहां अलग अलग जिलों में अपनी अपनी कमेटी की बात कर रहा है, वहीं कांग्रेस हर जिले की कमेटी में अपने लोगों को रखना चाहती है। बता दें, झामुमो ने नया फार्मूला दिया है कि जो जिले उनको आवंटित है उनमें पूरी कमेटी उनकी पार्टी को होगी और जो जिले कांग्रेस को आवंटित हैं उनमें कांग्रेस अपनी कमेटी बना ले। इस फार्मूले से कांग्रेस असहज स्थिति में है। बता दें, पार्टी का मानना है कि इसे मान लेने के बाद कई जिलों में कार्यकर्ताओं की नाराजगी झेलने को मिलेगी और कई महत्वपूर्ण लोग पार्टी छोड़ भी सकते हैं। कनकनी के साथ झारखंड में ठंड बढ़ने लगी है। सुबह में कोहरा या धुंध और फिर बाद में आसमान साफ रहेगा। इस दौरान हवा में ठंडापन रहने के कारण दिन में भी ठंड लगने लगी है। मौसम विभाग ने न्यूनतम तापमान सात डिग्री सेल्सियस और अधिकतम 22 डिग्री सेल्सियस रहने का अनुमान लगाया है। बता दें, लगातार बढ़ते ठंड से लोगों को सतर्क रहने की अपील की गई है। मौसम विभाग ने राज्य के दक्षिणी भागों में अगले 24 घंटे के दौरान तीन से चार डिग्री सेल्सियस तापमान में गिरावट की संभावना व्यक्त की है। वहीं राज्य के शेष भागों में एक से दो डिग्री सेल्सियस तापमान में गिरावट की संभावना व्यक्त की गई है। बता दें, 20 से 23 दिसंबर तक सुबह में कोहरा या धुंध छाया रहेगा, फिर बाद में आसमान साफ रहेगा, धूप खिली मिलेगी। वहीं 24 और 25 दिसंबर को सुबह में कोहरा या धुंध के साथ आंशिक बादल छाए रहने का पूर्वानुमान लगाया गया है। 21 दिसंबर को झारखंड के पेट्रोल पंप रहेंगे बंद। डीजल पर वैट की दरों को कम करने और सरकारी बकाया राशि के भुगतान की मांग को लेकर झारखंड पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन 21 दिसंबर को रांची सहित पूरे झारखंड में पेट्रोल पंप बंद रखने का निर्णय लिया है। बता दें, एक दिन की बंदी से सरकार को साढ़े दस करोड़ रुपए का नुकसान होगा। एक दिवसीय बंदी को लेकर रविवार को बिरसा चौक स्थित इंद्रप्रस्थ पेट्रोलियम पंप पर जेपीडीए एवं south Chota Nagpur petroleum dealers association ने प्रदर्शन किया। बता दें, हाथों में 21 दिसंबर को नो परचेज नो सेल की तख्तियां लेकर प्रदर्शन कर रहे थे। 29 दिसंबर को रांची आएंगे पारा शिक्षक। एकीकृत पारा शिक्षक संघर्ष मोर्चा की बैठक रविवार को स्थानीय जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में हुई, जिसमें सरकार के निर्णय की समीक्षा की गई और यह तय किया गया कि 29 दिसंबर को वे रांची आएंगे।
यदि सरकार उनकी मांगें पूरी कर देती है तो वे आभार प्रकट करेंगे और यदि नहीं मानेगी तो आंदोलन का रूपरेखा के साथ वापस आएंगे। बता दें, बैठक की अध्यक्षता प्रखंड अध्यक्ष आशीष कुमार सिंह तथा संचालन संजय तागी ने किया। सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले छात्रों का जाति प्रमाण पत्र अब स्कूल में ही बनेगा। झारखंड के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले छात्रों का जाति प्रमाण पत्र अब स्कूल में ही बनेगा। बता दें, स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल के फैसले के बाद इसकी प्रक्रिया शुरू कर दी है। इसके लिए स्कूल में विशेष अभियान चलाया जाएगा। कक्षा एक से बारहवीं तक के सभी विद्यार्थियों का जाति प्रमाण पत्र बनाया जाएगा। इस संबंध में सभी डीईओ और डीएसआई को एक फॉर्मेट उपलब्ध कराया गया है। बता दें, तीन महीने में इस कार्य को पूरा करना है। इस संबंध में 23 दिसंबर को मुख्य सचिव समीक्षा भी करेंगे। टीएसी ने फैसला लिया था कि जो जाति प्रमाण पत्र बनेगा उसकी वैधता ताउम्र रहेगी। धान क्रय केंद्र नहीं खुलने से किसान परेशान। गढ़वा जिले में एकमात्र धान क्रय केंद्र खोला जाना खानापूर्ति साबित हो रहा है। बता दें, मात्र गढ़वा प्रखंड के दुबे मरहटिया पैक्स में धान की खरीद हो रही है, जबकि शेष पैक्स व लैप्स में अभी तक खरीदारी शुरू नहीं हो सकी। इसलिए किसानों की समस्या अभी भी जस की तस बनी हुई है। किसान विवश होकर अपना धान औने पौने दाम पर बेच रहे हैं। किसानों को मछली के साथ मिलेगा बतख। मत्स्य विभाग पहली बार झारखंड राज्य में मत्स्य के साथ बतख भी किसानों को देगा। बता दें, मत्स्य विभाग को इसके लिए दो करोड़ की राशि आवंटित की जा रही है। विभाग की समेकित मत्स्य पालन योजना पहली बार प्रयोग के तौर पर लिया जा रहा है। बता दें, अनुसूचित जाति, जनजाति व महिला लाभुक को इस स्कीम का लाभ अस्सी फीसदी अनुदान पर मिलेगा। वहीं इसके अतिरिक्त अन्य सभी कोटि के लोगों को सत्तर फीसदी अनुदान पर योजना का लाभ मिलेगा। चार हेक्टेयर के तालाब पर एक लाख तिरपन हजार रुपये की योजना होगी। विभाग ने तय किया है कि एक एकड़ अथवा उससे बड़े जल क्षेत्र वाले तालाबों को प्राथमिकता दी जाएगी। सीएम हेमंत ने कहा, सत्ता का मोह मुझे नहीं, झारखंड और झारखंडी को बचाना होगा। झामुमो के कार्यकारी अध्यक्ष सह मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि हमारे प्रतिद्वंदी बोलते थे कि क्या आदिवासी राज चलाएगा, आज वही आदिवासी सत्ता में है, इसलिए अब नए परिवेश के साथ संगठन को धारदार बनाना होगा। समय बदल रहा है, हमें भी बदलना होगा। उन्होंने कहा कि झारखंड और झारखंडी दोनों को बचाना होगा। बता दें, श्री सोरेन झामुमो के बारहवें महाअधिवेशन में कार्यकारी अध्यक्ष मनोनीत होने के बाद केंद्रीय कमेटी के सदस्यों व विभिन्न राज्यों के प्रतिनिधियों को संबोधित कर रहे थे।
कोडरमा में जाली नोट का कारोबार, पति पत्नी समेत तीन गिरफ्तार। कोडरमा पुलिस ने जाली नोट गिरोह का खुलासा किया है। इस मामले में पति पत्नी समेत तीन की गिरफ्तारी हुई है। बता दें, पुलिस ने इन लोगों के पास से अलग अलग जाली नोट, दो एटीएम कार्ड, चार Aadhaar card, PAN card, voter card, तीन मोबाइल, बाइक और होंडा स्कूटी बरामद हुआ है। बता दें, गिरफ्तार आरोपियों में बत्तीस वर्षीय बबीता खलको, पति संजय गोप निवासी सुखदेव नगर के निवासी हैं। झारखंड में कोरोना के 18 नए केस मिले हैं, जबकि 15 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या 142 है। भारत में सात हज़ार इक्यासी नए केस मिले हैं, जबकि सात हज़ार चार सौ उनहत्तर मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तिरासी हज़ार पाँच सौ है। झारखंड में पिछड़ा वर्ग को 27 प्रतिशत आरक्षण की मांग। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने कहा कि मोदी सरकार में ओबीसी की राजनीतिक भागीदारी बढ़ी है। दूसरे दल ओबीसी को वोट बैंक के चश्मे से देखते हैं, लेकिन भाजपा के लिए ओबीसी समाज केवल वोट बैंक भर नहीं है। भाजपा इस समाज का उत्थान चाहती है। पहली बार केंद्रीय कैबिनेट में ओबीसी समाज के 27 मंत्रियों को जगह दी गई है। बता दें, रविवार को नगड़ी में हुई भाजपा ओबीसी मोर्चा की प्रदेश कार्य समिति बैठक के उद्घाटन सत्र को संबोधित करते हुए दीपक प्रकाश ने कहा कि भाजपा की सरकार में ही ओबीसी आयोग को संवैधानिक दर्जा दिया गया। कार्य समिति में ओबीसी समाज को 27 प्रतिशत आरक्षण देने की मांग भी उठी। झारखंड पुलिस में पंचानवे प्रतिशत से अधिक वैक्सीनेशन। झारखंड पुलिस में पंचानवे फीसदी से अधिक पुलिसकर्मियों ने कोरोना वैक्सीन की दोनों डोज ले ली है। राज्य पुलिस मुख्यालय के आंकड़ों के मुताबिक राज्य में सभी 24 जिलों समेत वाहिनियों में उनहत्तर हजार चार सौ बासठ पुलिसकर्मी तैनात हैं। इनमें से अड़सठ हजार छः पुलिसकर्मी ने कोरोना की पहली डोज ली है। वहीं चौंसठ हजार दो सौ उनहत्तर पुलिसकर्मियों ने दोनों डोज ले ली है। बता दें, सैंतीस सौ सैंतीस पुलिसकर्मियों ने कोरोना की दूसरी डोज नहीं ली है। वहीं चौदह सौ छप्पन पुलिसकर्मियों ने कोरोना की एक भी डोज नहीं ली है। लोहरदगा में शहीदों की शहादत भूमि पर्यटन स्थल के रूप में होगी विकसित। लोहरदगा जिला अंतर्गत कुड़ू प्रखंड स्थित टिको गांव में वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने रविवार को वीर शहीद बुद्धू भगत और हलधर गिरधर शहादत स्थल को पर्यटक स्थल के रूप में विकसित को लेकर शिलान्यास किया। बता दें, पंचानवे लाख रुपए की राशि से शहादत स्थल का विकास होगा। शिलान्यास से पूर्व मंत्री समेत अन्य अतिथियों द्वारा सभी शहीदों के शहादत स्थल पर पुष्पांजलि अर्पित की गई एवं माल्यार्पण किया गया।
Netarhat field firing range project को रद्द कराना चाहते हैं आंदोलनकारी। Netarhat field firing range project रद्द कराने की मांग को लेकर केंद्रीय जन संघर्ष समिति के तत्वावधान में देश के अन्य चौदह राज्यों से आए सामाजिक संगठन एवं जन आंदोलन के प्रतिनिधियों की बैठक संपन्न हुई। केंद्रीय जन संघर्ष समिति की हेनरी तिर्की ने आंदोलन के ऐतिहासिक संघर्ष के बारे में अनुभव साझा किया। उन्होंने कहा कि नेतरहाट फायरिंग रेंज आंदोलन पिछले 28 वर्षों से चल रहा है और इसी आंदोलन का प्रतिफल है कि आज यहां रूटीन तोपाभ्यास को बंद कराया गया। उन्होंने कहा कि केंद्रीय जनसंघर्ष समिति के आंदोलन के दम पर ही झारखंड सरकार से फायरिंग रेंज प्रोजेक्ट को रद्द कराएंगे। झारखंड का बीएसएफ जवान राजस्थान में शहीद। झारखंड के धनबाद जिले के टुंडी प्रखंड के मनियाडीह थाना क्षेत्र के चरक गांव के रहने वाले बीएसएफ जवान संदीप सिंह राजस्थान के जैसलमेर में शहीद हो गए। बताया जा रहा है कि सुबह भारत पाकिस्तान के अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर पर भारतीय सेना के किशनगढ़ फील्ड फायरिंग रेंज में मोर्टार का गोला फट गया, इसमें ये शहीद हो गए। हाइडल पावर प्लांट लगाने से लुगु पहाड़ क्षेत्र का होगा विकास। डीवीसी की ओर से लुगु पहाड़ क्षेत्र में 1500 मेगावाट का पंप स्टोरेज प्लांट स्थापित करने को लेकर शनिवार को झारखंड के बोकारो के गोमिया प्रखंड अंतर्गत तुलबुल पंचायत भवन में बेरमो अनुमंडल के एसडीएम अनंत कुमार की उपस्थिति में ग्राम सभा हुई। एसडीएम ने कहा कि लुगु पहाड़ में प्रस्तावित पंप स्टोरेज प्लांट डीवीसी की महत्वाकांक्षी योजनाओं में से एक है। राज्य के सर्वांगीण विकास के लिए बिजली महत्वपूर्ण स्रोत है। लुगु बाबा की कृपा है कि डीवीसी लुगु पहाड़ व तलहटी पिंडरा व कैरा झरना क्षेत्र में 1500 मेगावाट का पंप स्टोरेज प्लांट लगाने जा रहा है। इसके लिए सर्वे कार्य जारी है। प्लांट के लगने से क्षेत्र के विकास का मार्ग प्रशस्त होगा, रोजगार के अवसर मिलेंगे। जेपीएससी के छात्रों ने दी झारखंड छोड़ने की धमकी। झारखंड स्टेट स्टूडेंट यूनियन के अध्यक्ष देवेंद्र नाथ महतो व महासचिव मनोज यादव ने मुख्यमंत्री द्वारा झारखंड मुक्ति मोर्चा के बारहवें महाधिवेशन के दौरान जेपीएससी आंदोलनकारियों को बाहरी और जेपीएससी आयोग को सही ठहराने की बात पर पलटवार करते हुए कहा कि मुख्यमंत्री का यह बयान सरासर गलत है। उनके इस बयान से यहां के लोगों को भावनात्मक रूप से पहुंचा है। रविवार को आंदोलन के उनचासवें दिन राजभवन के सामने धरना पर बैठे छात्र नेताओं ने जेपीएससी में हो रही गड़बड़ी के विरोध सातवीं से दसवीं जेपीएससी पीटी परीक्षा फल रद्द करने की अपनी मांग को दोहराते हुए कहा कि मुख्यमंत्री आंदोलन को दबाने के लिए हर तरह के उपाय कर रहे हैं। वे गलती स्वीकारने वाले जेपीएससी पर कार्रवाई करने के बजाय जाति धर्म का कार्ड खेल रहे हैं।
पीएम आवास योजना में दुमका को देश में पहली रैंकिंग। नीति आयोग ने अक्टूबर माह के कार्यों के आधार पर डेल्टा रैंकिंग में दुमका को देश भर में पहला पायदान पर रखा है। बता दें, दुमका को यह रैंकिंग स्वास्थ्य, पोषण, शिक्षा व कृषि के क्षेत्र में बेहतर प्रदर्शन करने की वजह से मिली है, जबकि आधारभूत संरचनाओं के निर्माण के मामले में दुमका को तीसरे पायदान पर आंका गया है। बता दें, अब आधारभूत संरचना के क्षेत्र में भी दुमका ऊंची छलांग कर अपने प्रदर्शन को बरकरार रखने के फिराक में है। झारखंड के 18 जिलों के स्कूलों में शुरू होगी स्मार्ट कक्षाएँ। राज्य के 18 आकांक्षी जिलों के 1000 स्कूलों के बच्चे जल्द ही स्मार्ट क्लास के माध्यम से पढ़ाई करेंगे। राज्य के सरकारी स्कूलों में स्मार्ट क्लास से पढ़ाई का यह पहला मौका होगा। आकांक्षी जिलों में इन स्कूलों का चयन कर लिया गया है। साथ ही नीति आयोग ने इसके लिए राशि भी जारी कर दी है। अब राज्य सरकार ने स्मार्ट क्लास स्थापित करने के लिए एजेंसी चयन की प्रक्रिया शुरू कर दी है। बता दें, इन 1000 स्कूलों में दो मॉडल के स्मार्ट क्लास होंगे। पहले मॉडल के तहत 470 स्कूलों में प्रोजेक्टर के माध्यम से बच्चों की पढ़ाई कराई जाएगी। वहीं शेष 530 स्कूलों में 55 इंच की टीवी के माध्यम से स्मार्ट कक्षाएँ संचालित की जाएगी। सिर्फ घोषणा नहीं, आरक्षण लागू करे सरकार, ओबीसी मोर्चा। राष्ट्रीय ओबीसी मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष राजेश कुमार गुप्ता ने कहा कि सरकार सिर्फ घोषणा नहीं करे बल्कि ओबीसी समुदाय का आरक्षण जल्द लागू करे ताकि समुदाय का इसका लाभ मिल सके। बता दें, हरमू में आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में राजेश गुप्ता ने कहा कि मुख्यमंत्री ने गत शनिवार को झारखंड मुक्ति मोर्चा के महाधिवेशन में ओबीसी का आरक्षण बढ़ाने का संकल्प लिया है, लेकिन सिर्फ संकल्प से ओबीसी समुदाय का अधिकार नहीं मिलेगा। सरकार बने हुए दो साल हो चुके हैं, इस बीच लाखों नियुक्तियां निकाली जा रही है। सरकार का संकल्प है कि इसी वर्ष तीन लाख तीस हजार नियुक्तियां करनी है। नियुक्तियां होने से पहले आरक्षण लागू होना चाहिए। दसवीं तक के विद्यार्थियों को मिलेगी प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति। राज्य के पहली से दसवीं क्लास में पढ़ने वाले छात्र छात्राओं को प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति दी जाएगी। बता दें, सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, पिछड़ा और अल्पसंख्यक वर्ग के छात्र छात्राओं को छात्रवृत्ति दी जाएगी। इसके लिए कल्याण विभाग के सचिव कमल किशोर सोन ने सभी जिलों के उपायुक्तों को निर्देश दे दिया है। उन्होंने निर्देश दिया है कि ई कल्याण पोर्टल की रिपोर्ट को अपडेट कर तत्काल कार्रवाई करें। इसके लिए सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी और जिला शिक्षा अधीक्षक से यह प्रमाण पत्र ले ले कि प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना से अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग और अल्पसंख्यक वर्ग के पहली से दसवीं तक पढ़ने वाले कोई छात्र छात्रा वंचित नहीं रह जाए।
खूंटी उपकारा में जेल अदालत का आयोजन। प्रधान जिला एवं सत्र न्यायाधीश और जिला विधिक सेवा प्राधिकार के अध्यक्ष सत्य प्रकाश की अध्यक्षता में रविवार को उपकारा खूंटी में जेल अदालत का आयोजन किया गया। बता दें, डालसा के सचिव मनोरंजन कुमार ने बताया कि जेल अदालत में कुल तीन मामलों का विचारण किया गया। जेल अदालत में सचिव मनोरंजन कुमार, न्यायिक दंडाधिकारी प्रथम दिनेश बाउरी, जेल में प्रतिनियुक्त अधिवक्तागण और डालसा के सहायक कर्मचारी मौजूद थे। बिरसा जू में जानवरों के लिए लगाए गए ब्लोअर और हीटर। राजधानी रांची में पारा गिरने से आम लोगों के साथ साथ पशु पक्षियों की भी परेशानी बढ़ गई है। बता दें, रांची के बिरसा जू में जंगली जानवरों और पक्षियों को ठंड से बचाने के लिए मुकम्मल उपाय किए गए हैं। बता दें, पुख्ता व्यवस्था के बीच जानवर भी बढ़ती कनकनी में ठंड का मजा लेते नजर आ रहे हैं। गढ़वा में हाथियों का झुंड। झारखंड के गढ़वा जिले में जंगली हाथियों का आतंक जारी है। बता दें, यहाँ के सुदूरवर्ती इलाकों के साथ साथ शहरी क्षेत्र में भी अब हाथी घुसपैठ करने लगे हैं। बता दें, जंगली हाथियों का एक झुंड पड़ोसी राज्य छत्तीसगढ़ के रास्ते शहरी क्षेत्र में घुस आया है, जिससे लोगों में दहशत का माहौल है। गढ़वा सदर थाना क्षेत्र के कीतासोती कला गांव में पड़ोसी राज्य छत्तीसगढ़ से तीस हाथियों का झुंड घुस आया है। इक्कीसवीं जूनियर वॉलीबॉल चैंपियनशिप पलामू प्रमंडलीय मुख्यालय मेदिनीनगर के जिला स्कूल के मैदान में 15 दिसंबर से चल रहे इक्कीसवीं जूनियर राज्य स्तरीय वॉलीबॉल चैंपियनशिप संपन्न हुआ। बता दें, रविवार को महिला व पुरुष वर्ग का फाइनल मैच खेला गया। पलामू जिला वॉलीबॉल एसोसिएशन ने इसका आयोजन किया था। महिला वर्ग में पूर्वी सिंहभूम एवं पुरुष वर्ग में हजारीबाग की टीम ने अपने प्रतिद्वंदी को हराकर चैंपियनशिप का खिताब जीत लिया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.